Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे क्रूड ऑयल का एनालिसिस फॉर नेक्स्ट वीक। तो last trading session crude oil बंद हुआ है लगभग 8335 पे, लगभग 200 रुपये गेन के साथ, 2.22% गेन के साथ हमने क्रूड ऑयल को बंद होते हुए देखा। तो नीचे के लेवल से थोड़ा सा क्रूड अभी सपोर्ट लेने लगा है और हमने जो है तो 8000 के नीचे के भी लेवल देखे थे, मगर क्रूड ऑयल जो है तो फिर से थोड़ा सा नीचे के लेवल पे सपोर्ट ले रहा है और यहाँ बाउंस बैक की संभावना दिख रही है। तो चलो शुरू करते हैं analysis. We start with the monthly chart. तो मंथली चार्ट पे आप देख सकते हैं इस महीने हमने क्रूड ऑयल पे देखा है लगभग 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 15% का गेन दिख रहा है हमें। 1050 रुपीज़ के गेन के साथ हम ट्रेड कर रहे हैं फॉर the month. ऊपर के लेवल से अच्छे खासे हम करेक्ट हो चुके हैं, लगभग 1700 रुपये। हमने 10,000 का हाई देखा था, जो कि मेरा टारगेट था, वो सुपर बुलिश टारगेट था और वो क्रूड जो है तो अचीव कर चुका है। यहाँ मुझे लगता है कि हमने शायद एक टेम्परेरी टॉप बना लिया है, उस टॉप की तरफ हम बाउंस बैक देख सकते हैं, मगर मुझे नहीं लगता कि 10,000 का लेवल इतनी जल्दी क्रॉस होगा। अगर क्रॉस भी हुआ तो वो सस्टेन नहीं होगा। तो यहाँ जो है तो अगर 10,000 के अराउंड क्रूड मिलता है तो वहाँ मेरी सलाह होगी प्रॉफिट बुक करने की, और वहाँ जो एग्रेसिव ट्रेडर है वो शॉर्ट भी जा सकते हैं विथ अ स्टॉप लॉस। इस महीने क्रूड ऑयल जो है तो इसका लो था लगभग 7449 और हाई था लगभग 9996, तो लगभग 10,000 का, तो 2500 पॉइंट का जो है तो रेंज है इस महीने के लिए क्रूड में। और ये लगभग क्रूड ऑयल के लिए फोर्थ गेनिंग मंथ है। हमने 4 महीने में क्रूड ऑयल जो है तो लगभग 4700 के लेवल से लगभग 10,000, तो लगभग लगभग 4 महीने में क्रूड ऑयल डबल से ज़्यादा हो चुका है। तो ये थी क्रूड ऑयल की रैली, जो कि मोस्टली न्यूज़ फ्लो और फियर भी थी, और मुझे लगता है कि एक लॉन्गर टर्म टॉप बन चुका है क्रूड ऑयल में। अभी देखते हैं वीकली चार्ट। वीकली चार्ट पे आप देख सकते हैं कि जो इन्वेस्टमेंट टारगेट थे वो सभी अच्छे हो चुके हैं, सुपर बुलिश टारगेट था वो भी अच्छे हो चुका है। तो अभी यहाँ जो है तो क्रूड ऑयल थोड़ा सा मीडियम टू लॉन्गर टर्म में कूल ऑफ हो सकता है और ऊपर के लेवल से जो है तो हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। यहाँ बाउंस बैक जरूर आएंगे ऊपर के लेवल की तरफ, मतलब 10,000 के करीब, तो उन बाउंस बैक को आपको सेलिंग के लिए यूज़ करना है। वहाँ रिस्क ज़्यादा रहेगी मगर आपको रिवॉर्ड भी ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि आप देख सकते थे अभी हम 8330 के अराउंड ट्रेड कर रहे हैं, ऊपर से लगभग 1700 रुपये ऑलरेडी गायब हो चुके हैं क्रूड में। तो वोलेटिलिटी एट the peak रहेगी, मगर आपको जो है तो यहाँ जो रिस्क ले सकते हैं उन्हें सेल ऑन राइज व्यू रखना है, आपको सेल करना है नियर 10,000 रुपीज़ के अराउंड। और ये इस वीक हम जो है तो लगभग 3% के लॉस के साथ बंद हुए, लगभग 250 रुपये नीचे। लास्ट वीक हमने 25-26% की रैली देखी थी क्रूड में, जो 1750 रुपये गेन के साथ बंद हुआ था। इस हफ्ते भी हमने अच्छे खासे गेन देखे थे, मगर जैसे मैंने कहा ऊपर के लेवल से हम अच्छे खासे करेक्ट हो चुके हैं और लास्ट में नेगेटिव में क्लोज दिया है क्रूड ने, जो संकेत देता है कि यहाँ वीकली चार्ट पे भी एक मीडियम टर्म टॉप बन चुका है। उस टॉप की तरफ अगर आता है क्रूड तो वहाँ शॉर्ट करना चाहिए। हम जो है तो शायद 7440 और उसके नीचे जो है तो 6500 के लेवल भी एक आने वाले दिनों में देख सकते हैं। तो यहाँ मेरा सेल ऑन राइज व्यू रहेगा, मगर आपको सेल करना है नियर 10,000। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं हमने जो बुलिश सुपर बुलिश सभी टारगेट अचीव करके अभी क्रूड जो है तो नीचे ट्रेड कर रहा है। मगर यहाँ जो है तो जिस तरह से लास्ट कैंडल बनी है जो लगभग 2.5% की दिखा रहा है, 2% प्लस के गेंस दिखा रहा है, तो यह संभावना है कि क्रूड एक बाउंस बैक दे या फिर एक शॉर्ट कवरिंग रैली दे, जो रैली लेकर जाएगी इसको 9400 के लेवल की तरफ। तो यह मेरा व्यू रहेगा अगले हफ्ते के लिए, एक बाउंस बैक के लिए प्ले करेंगे। जैसे मैंने कहा हम बार बार 10,000 के लेवल की तरफ बाउंस बैक देंगे, तो उन लेवल के करीब आता है तो आपको क्रूड में शॉर्ट करना है। और शॉर्ट टर्म में अगर क्रूड जो है तो 9500 के ऊपर क्लोज देता है तो मोस्टली उस टाइम जो है तो हम शॉर्ट से जो सेल ऑन राइज व्यू है उसको बदल के लॉन्ग साइड पे करेंगे। मगर अभी जो लगता है मुझे यहाँ से एक बाउंस बैक आ सकता है जो लेकर जा सकता है क्रूड को 9400 या फिर 9500 के लेवल की तरफ। तो करंट लेवल से आपको अच्छे से 1200-1300 पॉइंट की रेंज मिल सकती है। मगर यहाँ जो है तो हम नीचे लॉन्ग करेंगे नियर 8000 के, 8000 के अराउंड जो है तो आपको लॉन्ग करना है। आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा 7800 के नीचे और जो टारगेट रहेगा आपका वो रहेगा 9400 का। तो 8000 के अराउंड अगर क्रूड मिलता है तो 200 पॉइंट का स्टॉप लॉस और टारगेट रहेगा आपका लगभग 1400 से 1500 पॉइंट का टारगेट रहेगा। तो अच्छा खासा रिस्क रिवॉर्ड है, वो लगभग 1:7-8 का रिस्क रिवॉर्ड बैठता है। तो उस ट्रेड पे हम फोकस करेंगे। या वॉलेटिलिटी ज़्यादा रहेगी आपको जो है तो दिन में रेंज जो मिलेगी, आप देख सकते हो कि कल जो है तो क्रूड ऑयल की रेंज थी 450 पॉइंट, उससे पहले क्रूड ऑयल की रेंज थी लगभग 750 पॉइंट। तो और यहाँ जो फॉल हुआ उस दिन का जो रेंज था लगभग था 1400 पॉइंट। तो इसमें जो छोटे ट्रेडर्स है वो तो पूरे मारे जाने वाले हैं, जो प्रोफेशनल है वही इसमें पैसा कमाएंगे, और क्योंकि उनका जो है तो रिस्क, उनके पास रिस्क मॉडिफिकेशन टूल्स रहते हैं और कैपिटल भी थोड़ा सा बड़ा रहता है, तो वो रिस्क उतना ले सकते हैं। Most of the retailer start with compromise capital and तो उसकी वजह से उनको मार्जिन कॉल को फेस करना पड़ता है और most of the time they are on wrong side.
तो यहाँ अगले वीक के लिए I will expect crude oil में एक बाउंस बैक जो लेकर जाएगा 9400 9500 की तरफ। तो 8000 के अराउंड हम जो है तो लॉन्ग करने की कोशिश करेंगे। 7800 के नीचे स्टॉप लॉस, टारगेट 9400 9500 के बीच में हमारा टारगेट रहेगा। तो I hope so कि जो एनालिसिस है ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरे साथ लाइव मार्केट में ट्रेड करना चाहते हैं विद सपोर्ट एंड फॉलो, तो आपको मेरी जो प्रीमियम सर्विस है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.